अगर आप भी इस तरह की आदत से पीड़ित हैं तो इसका मतलब है आप बहुत टालम टोल कर रहे हैं, आप प्रोक्रेस्टिनेट कर रहे हैं। कई बार व्यक्ति अंतर्द्वंद से भी गुजरता है, इसके कारण भी टालता है। देखिए, अंदर अंदर कॉन्फ्लिक्ट हो रहा हूँ, अंतर्द्वंद हो रहा हूँ, मैं ये करूँ ना करूँ, करूँ ना करूँ, तो भी जो है डिसीजन टलने लग जाते हैं। और फिर आप बार बार ये सोचेंगे काश यही मेरा प्रोफेशन होता, मैं सुबह सुबह उठकर फ़ोटोज़ के लिए जाता। फिर ऐसे लोग जो होते हैं ना, वो सुबह जल्दी उठने में भी हिचकिचाते नहीं हैं। काम टालने की आदत ये भी एक तरीके की आदत होती है। वैसे कहा जाता है procrastination दो तरह की होती है, एक होती है पैसिव और एक होती है एक्टिव। पैसिव के अंदर होता क्या है कि व्यक्ति डिसीजन ही नहीं ले पाता मुझे करना क्या है, यानी कि उसको यही नहीं पता कि वो क्या चीज़ करे, चुनाव ही नहीं हो पाता है और उसको ही टालता रहता है, आगे का काम तो क्या होगा, तो टारगेट ही नहीं डिसाइड होता। एक्टिव, जिसे हम एक्रेसिया भी कहते हैं ग्रीक लैंग्वेज के अंदर, तो इसके अंदर क्या है, जो एक्टिव procrastination होती है, आपको पता है आपको क्या करना है, आप जानते हैं आप क्या कर सकते हैं, आपका क्या टारगेट है, लेकिन आप उसे टालते रहते हैं। आपको पता है आपका प्रोजेक्ट सबमिट होना है, आपको एक लिमिटेड टाइम दिया गया है, हफ्ते के अंदर प्रोजेक्ट सबमिट करना है, लेकिन आप जो है टेंशन में आ गए। आपको लगता है पता नहीं कैसे होगा, पता नहीं कर पाऊंगा, नहीं कर पाऊंगा, एक्सीलेंट होगा कि नहीं होगा, आप उसको टालना शुरू कर देते हैं। आप सोचते हैं थोड़ी देर में कर लेता हूँ, थोड़ा रिलैक्स हो जाऊँ, थोड़ी देर में कर लेता हूँ, थोड़ा बाहर घूम के आ जाऊँ, थोड़ी देर में करता हूँ, दोस्तों से बातें कर लूँ, अभी तो बहुत टेंशन हो रही है, अभी तो बहुत टेंशन हो रही है। तो बहुत लोगों को टेंशन ही होती रहती है, तो वो क्या करते हैं, काम को टालते रहते हैं। अगर आप भी इस तरह की आदत से पीड़ित हैं तो इसका मतलब है आप बहुत टालम टोल कर रहे हैं, आप प्रोक्रेस्टिनेट कर रहे हैं। तो procrastination की ये जो आदत है इसको सुधारना बहुत ज़रूरी है। देखिए है क्या, जिस चीज़ में इंसान का इंटरेस्ट ही नहीं होता वो व्यक्ति वो काम कभी नहीं करेगा। आप एक व्यक्ति को जो एडमिनिस्ट्रेशन में है उसे कहें कि तू क्रिएटिव बन जा, तू बढ़िया बढ़िया पेंटिंग कर, बहुत अच्छी अच्छी फोटोग्राफी कर, वो व्यक्ति कहेगा कितने बोरिंग काम में मुझे लगा दिया, मेरे तो सर दर्द हो गया, क्योंकि उसे एडमिनिस्ट्रेशन की आदत है, लोगों को डिसिप्लिन में लाने की आदत है, वो वो काम में खुश है। लेकिन अगर हम उसे उल्टा काम उसको देंगे, उसका इंटरेस्ट ही नहीं आएगा, वो आपको टालने लग जाएगा। वो कहेगा थोड़ी देर बाद कर लेते हैं, अच्छा टाइम मिलेगा तो कर लूँगा, अच्छा बाद में सोच लेता हूँ। यानी कि इंटरेस्ट के हिसाब से काम किया जाए तो व्यक्ति का मन करता है। अगर आप देखें तो अगर घर का खाना, फीका खाना, उबला खाना अगर किसी के सामने रखा है और रोज वही खाना खाना पड़े तो व्यक्ति की भूख धीरे धीरे करके कम होने लग जाती है। वो ज़रूरत से थोड़ा कम खा रहा होता है, उसको इतना मज़ा नहीं आता, वो सिर्फ खाने के लिए खा लेता है कि नहीं ठीक है मुझे खा लेना चाहिए। लेकिन किसी दिन चाट आ जाए या उसके पसंद की चीज़ें आ जाए तो उस दिन व्यक्ति जो है थोड़ा ज़रूरत से ज़्यादा खा लेता है। जब कोई पार्टी हो रही होती है लोग कहते हैं आज तो कुछ ज़्यादा ही खा लिया, पेट में दर्द हो रहा है। क्यों ज़्यादा खा लिया? क्योंकि इंटरेस्ट पैदा हो गया खाने के अंदर। खाने की वो जो स्पाइसेस है, वो जो एरोमा है और वो जो एम्बियंस था और वो जो फेस्टिव माहौल था, उस माहौल ने इंटरेस्ट पैदा कर दिया। तो इंटरेस्ट की वजह से व्यक्ति जो है ज़्यादा खाता है। तो हम काम ही तब करते हैं जब इंटरेस्ट होगा। तो इंटरेस्ट है तो व्यक्ति काम करेगा। तो इस बात को याद करिए कि अगर आप कोई चीज़ टाल रहे हैं, इसका मतलब है आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है उस काम के अंदर, आपसे हो भी नहीं रहा है, आप करना भी नहीं चाहते हैं, आप सोचते हैं ये सबसे लीस्ट प्रायोरिटी है मेरी लाइफ की, मुझे करना ही नहीं है। तो आप पहले तो अपने इंटरेस्ट लेवल को देखिए। अगर आपको पढ़ाई में कोई इंटरेस्ट ही नहीं है, आप ज़बरदस्ती पढ़ रहे हैं, तो आपका मन ही नहीं लगेगा। कुछ बच्चों को इंग्लिश बहुत अच्छी लगती है, लैंग्वेजेस अच्छी लगती है, तो उनके लैंग्वेजेस से मार्क्स भी बहुत अच्छे आ रहे होते हैं, मैथमेटिक्स उन्हें समझ ही नहीं आती है। और कुछ बच्चों का हाल ये होता है, उन्हें साइंस बहुत अच्छी लगती है, मैथमेटिक्स अच्छी लगती है, मार्क्स देखो नाइन्टीज़ में परसेंटेज आ रही है, बहुत अच्छे मार्क्स लाते हैं, लेकिन लैंग्वेजेस में पुअर होते हैं, लैंग्वेज उनकी ख़राब होती है, उनका इंटरेस्ट ही नहीं है उस तरफ। उनका इंटरेस्ट कहाँ है? उनका इंटरेस्ट है मैथमेटिक्स में, तो मैथमेटिक्स में ज़्यादा मार्क्स आएंगे। तो आपका इंटरेस्ट जो है जहाँ होगा वहीं आपका मन करेगा, नहीं तो आप काम कभी भी नहीं करेंगे। तो इसलिए पहले तो इंटरेस्ट पैदा कीजिए। आप अपना करियर जो चुनते हैं, आप अपना जो काम चुनते हैं, वो आपने चुनना है अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग। फिर चाहे सब लोग उसके लिए मना कर दें, चाहे आपको आपके घर से सपोर्ट ना मिले, टीचर्स से ना मिले, लेकिन अगर आपको लगता है ये काम में मेरी काबिलियत है, इसमें मेरा इंटरेस्ट है, मैं लंबे समय तक अगर इसको करता रहूँ तो ऐसा लगेगा मैं हॉलीडे पे जा रहा हूँ। देखिए बहुत खुशनसीब होते हैं वो लोग जो लोग सुबह उठते हैं और कहते हैं वाह मुझे काम पर जाना है, मुझे काम पे जाना है, मुझे काम करना है, कितना मज़ा आएगा ना आज ये काम हम कर रहे हैं। इसका मतलब उस व्यक्ति ने अपने इंटरेस्ट के हिसाब से अपना काम चुना है। अगर आप अपनी हॉबी को ही अपना प्रोफेशन बना लेते हैं, आपको फोटोग्राफी का शौक है, आप बड़ी अच्छी फ़ोटोज़ खींचते हैं, बचपन से ही जब भी फ़ोटो कैमरा आपके हाथ में आया था, जब भी आपके हाथ में स्मार्टफोन आया, आपने इतनी बढ़िया फ़ोटोज़ खींची, आपको बड़ा अच्छा लगता है, वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी बहुत अच्छी लगती है, नेचर इतनी पसंद है, बर्ड्स बहुत पसंद है, एनिमल्स बहुत अच्छे लगते हैं, टाइगर्स बहुत अच्छे लगते हैं, आप उनकी फ़ोटोज़ लेना चाहते हैं। आपको ज़बरदस्ती इंजीनियरिंग कराई जाए, ज़बरदस्ती डॉक्टर बनाया जाए, आपका मन ही नहीं लगेगा। आप बेमन से कर तो लेंगे, शायद आप उस प्रोफेशन में सक्सेसफुल भी हो जाएं, शायद आप बहुत अच्छे डॉक्टर बन जाएं क्योंकि आप टैलेंटेड तो हैं ही, आप हर चीज़ अच्छे से कर लेते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आप डॉक्टर बन के भी बार बार फोटोग्राफी की तरफ जाएंगे, इंजीनियर बन के भी फोटोग्राफी की तरफ जाएंगे, बार बार मन करेगा कि मैं फ़ोटोज़ खींच के देखता हूँ। कहीं घूमने भी जाएंगे आप फ़ोटोज़ क्लिक कर रहे होंगे, आप कभी जो है नेचर की फ़ोटोज़ ले रहे होंगे, कभी आप एनिमल्स की ले रहे होंगे, और फिर आप बार बार ये सोचेंगे काश यही मेरा प्रोफेशन होता, मैं सुबह सुबह उठकर फ़ोटोज़ के लिए जाता। फिर ऐसे लोग जो होते हैं ना, वो सुबह जल्दी उठने में भी हिचकिचाते नहीं हैं। फिर उन्हें लगता है सुबह चार बजे मैं उठता, पहाड़ों में घूमता, इतना अच्छा लगता, वादियों के अंदर इतने सुंदर सुंदर क्लाउड्स, इतने सुंदर सुंदर माउंटेन्स, फ्लावर्स, मैं उनके बीच फोटोग्राफी कर रहा होता, ऐसा लगता है जन्नत में ज़िंदगी जी रहा हूँ, स्वर्ग स्वर्ग जैसी ज़िंदगी। तो वो व्यक्ति बीच बीच में ब्रेक लेगा, ब्रेक ले लेके बार बार वहीं भागेगा। तो आपका जहाँ इंटरेस्ट होगा आप वहाँ भागेंगे, वो काम करेंगे, और जो आपका इंटरेस्ट नहीं है आप उस काम से पीछे हट जाएंगे। तो व्यक्ति अगर टालम टोल करता है, इसका मतलब है उसने अपना करियर चॉइस ठीक से नहीं किया, अपने काम को ठीक से नहीं पकड़ा है। तो पहले तो इस चीज़ को ठीक कीजिए। दूसरी बात, जो क्रिएटिव लोग होते हैं वो कई बार काम को थोड़ा सा डिले करते हैं। उसका एक पर्टिकुलर रीज़न है। देखिए, आप कोई पोएम लिख रहे हैं, आप कविता लिख रहे हैं, तो कोई एक फैक्ट्री में तो कविता नहीं बन रही, आपके पास कोई प्रोडक्ट तो नहीं, आप कोई प्रोडक्ट बना रहे हैं कि आप एक मशीन के अंदर आपको ट्वेंटी प्रोडक्ट्स चाहिए आज पूरे दिन के अंदर, और मशीन गोल गोल घूमेगी और प्रोडक्ट को बना देगी। जब कविता बन बना रहे होते हैं या कुछ गज़ल लिख रहे हैं या कोई आप बुक लिख रहे हैं, उसके अंदर जो आइडियाज़ आते हैं वो आइडियाज़ जो हैं बड़े डिफरेंट होते हैं। अगर आपको लगता है कि दो दिन में वो चीज़ नहीं पूरी हो पा रही, तो लोग क्या करते हैं, कुछ टाइम तक लिखते हैं, उसके बाद उसे अधूरा छोड़ देते हैं कि फिर कोई आइडिया आएगा तब ये कंप्लीट होगा, नहीं तो इसे मैं कंप्लीट नहीं मान सकता। तो वो एक अलग बात है। वो जो टालना होता है वो क्रिएटिव रूप में इसलिए टालना है कि जब कोई आइडिया आए तभी कंप्लीट होगा। तो कई बार देखा जाता है कि बहुत मशहूर पेंटिंग जैसे मोनालिसा भी है, वो जब बन रही थी तो सालों साल उस पेंटिंग को बनने में लग गए, क्योंकि लियोनार्डो दा विंची ने पहले तो पेंटिंग बनाई, उसके अकॉर्डिंग जो पेंटिंग थी अधूरी, लेकिन अगर कोई और देखता तो कहता पेंटिंग तो पूरी हो चुकी है। उसने कहा अभी ये अधूरी है, अभी और टाइम लगेगा। कुछ साल बीते, उसने ब्रेक लिया, फिर उसके बाद कुछ आइडिया आया, फिर कुछ इंस्टॉल किया, फिर कुछ साल रुका, फिर कोई आइडिया आया। ऐसे करते करते उसको पूरा जीवन लग गया एक पेंटिंग में। वो procrastination एक पॉजिटिव procrastination है जिसमें आप एक अच्छे आइडिया की वेट करते हैं जिसके आपका प्रोडक्ट अच्छा बन जाए। कई बार व्यक्ति अंतर्द्वंद से भी गुजरता है, इसके कारण भी टालता है। देखिए, अंदर अंदर कॉन्फ्लिक्ट हो रहा हो, अंतर्द्वंद हो रहा हूँ, मैं ये करूँ ना करूँ, करूँ ना करूँ, तो भी जो है डिसीजन टलने लग जाते हैं। देखिए अगर कॉन्फ्लिक्ट भी देखें, एक तरह का कॉन्फ्लिक्ट होता है जिसे बोलते हैं इंटरपर्सनल कॉन्फ्लिक्ट, यानी दो लोगों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट। मुझे आपकी बात नहीं पसंद आई, आपको मेरी पसंद नहीं आई, अब ये डिसीजन टल गया, ये काम नहीं होगा। एक व्यक्ति प्रॉपर्टी बेचना चाहता है, एक व्यक्ति कहता है कि नहीं मैं तो बेच के रहूंगा। अब हस्बैंड वाइफ ही आपस में लड़ रहे हैं, मकान के लिए झगड़ा हो रहा है कि हस्बैंड कहता है मुझे इस मकान में रहना ही नहीं, मुझे बेचना है, वाइफ कहती है मुझे तो इसी में ही रहना है, मैं तो इसी में ही रहूंगी। अब जो डिसीजन है वो टल गया, यानी कि टाल दिया गया। क्यों? क्योंकि इंटरपर्सनल रिलेशनशिप की वजह से। ऐसे ही एक होता है इंट्रापर्सनल। इंट्रापर्सनल जो कॉज होता है उसमें भी तीन तरह की वैरायटीज होती हैं। यानी आपके पास एक ऑप्शन तो है कि जब दोनों ऑप्शन जो सामने मिले वो दोनों के दोनों ही गजब के हैं। एक आपको जो है जॉब ऑफर एक कंपनी से मिली, दूसरी कंपनी ने भी ऑफर कर दिया और सेम पैकेज, दोनों ही हाई पोस्ट की जॉब आपको मिल रही है। अब आप सोच रहे हैं दोनों हाथों में लड्डू हैं और दोनों लड्डू मुझे पसंद है और दोनों ही मैं खाना चाहता हूँ, दोनों तो नहीं खा सकते, आपको एक लेना पड़ेगा। तो कई बार डिसीजन टल जाता है। आप सोचते हैं कौन सी कंपनी में करूँ, कौन सी कंपनी में करूँ, दोनों ही तो बेस्ट हैं, दोनों ही तो बेस्ट हैं। और कई बार क्या होता है दोनों ऑप्शन ही बेकार होते हैं, यानी एक तरफ कुआं और एक तरफ खाई, आप जहां जाएंगे बुरा ही हो जाएगा। तो भी आप डिसीजन टालते हैं कि क्या करूं, गड्ढे में गिरूं या क्या करूं, कुएं में गिरूं, तो आप टालते हैं। या फिर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि एक ऑप्शन बहुत बढ़िया और दूसरा ऑप्शन बहुत बेकार है, आप उस गुड ऑप्शन की तरफ जाना चाहते हैं लेकिन कोई रोक रहा है। जैसे आपने जहां शादी करनी है, आपका मन है लेकिन आपके पेरेंट्स वहां शादी करने नहीं दे रहे हैं, तो ये भी एक रीज़न होता है चीज़ को टालने का। और एक होता है अनकॉन्शियस रीज़न, यानी आप जो है जानते ही नहीं कि क्यों हो रहा है। जैसे कोई डर आपके अंदर बचपन का भरा हुआ है, घर में जो है पेरेंट्स फाइट करते रहे, झगड़ते रहे, उनकी कभी बनी नहीं आपस में, तो आपसे जब भी शादी के लिए कहा जाएगा आप डरने लग जाएंगे, आप कहेंगे शादी ना बाबा, शादी नहीं करनी। क्यों? क्योंकि आपने वो रिलेशन देखा है जो टूटा हुआ है, ब्रोकन मैरिज टाइप देखी है, तो उसके कारण आपका मन नहीं करता, आप उस डिसीजन को टालते हैं। तो ये जो procrastination है, इस आदत से हम छुटकारा पा सकते हैं अगर हम थोड़ा इन रीजंस पे ध्यान दें।